उत्तरप्रदेश के जनपस स्रावस्ती में अग्यात कारणों से दो घर में आग लगने से मवेशी समेत खर में रखा सारा सामान जलकर राख हो गया थाना छेतर सिर्सिया अंतरगद लच्मनपुर के मंजगवा में मंगलवार की राथ बच्चू लाल पुत्र पल्टू के घर में अग्यात कारणों से आग लग गई जिससे घर में रखा घर भरवाने के लिए एक लाख नगदी कपड़े रासन साइकल सहित सारा सामान जलकर र रामीडों की मदद से नजदी की नाले के पानी की मदद से किसी तरह आग पर काबू पाया गया लेकिन जब तक आग पर काबू पाये जाता तब तक सब कुछ जलकर राक हो चुका था वहीं सुबा जब ग्राम परधान को इसकी जानकारी हुई तो मौके पर पहुँच कर पसुच चिकित्सकों को सूचना दी गई जहां चिकित्सकों ने पहुँच कर जुल से हुए मवेसियों का उप्चार किया इसके बाद मौके पर पहुँचे हलका लेकपाद दिली पिया जादों ने च्छति का आकलन किया वहीं सूचना मिलते ही पूर विधायक इंद्राणि वर्मा भी मौके पर मौजूद हुए साथ ही रोते बिलगते पीडित परिवार को ठांडस पंधाते हुए अपने इस्तर से हर संभव मदद करने की बात कही जादो तो क्या क्या नुकसान हुआ है जल गई है और तीन साइकल जल गई है लगवा आपका कितने नुकसान हुआ होगा अब का और जो है अब तक कोई अधिकारी यहां आया है अच्छा आप लोनों सूचना दी है अधिकारीों को दी है लेकर कोई आया नहीं है और यह घंडना जो है रात में कितने बज़े आग लगी है आप उनों के हैं अच्छा तो अधिकारी नहीं आया कोई सा गाउं है यह आप कैसे लगी यह कोई पता नहीं है तो कितने नुखसान हुआगा क्या क्या नुखसान हुआ अपका यह आपका है कुछ जान और भी जुल से हैं जा जो है जल गया है पांच में मरने वाले में कोन कोन से जान और है आपकी यह वह व्हieu है तो 건 अभी जुलसी हुई है लेकिन बड़ अब तक कोई अधिकारी यहां आया कोई नहीं आया और यह जो आग बुझाई गई है आप लोग के मादन से बुझाई गई यह फारे स्टेशन से जो है कोई अच्छा तो यह फारे स्टेशन को सुचना दिए थी आप लोगों ने अच्छा कोई आया नहीं अब तक कोई लेकपाल हो गए रहे हैं तोटल आपका कितने नुक्सान हुआगा आपका घर और यह सम्मिला करके जो आपके जानुवर थे कितने नुक्सान हुआगा अखंड भारत न्यूस के लिए बैजनात यादो की रिपोर्ट स्रावस्ती